ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो धनु यानी कि Sagittarius के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है मंगल महाराज के राशि परिवर्तन के बारे में। मंगल यानी कि मार्स 18 अगस्त 2023 को अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं और 3 अक्टूबर 2023 तक वो आपके दसवें भाव में यानी कि टेंथ हाउस में रहेंगे। मंगल अपने आप में ही बहुत महत्वपूर्ण ग्रह हैं। कई चीज़ों का कारकत्व तो मंगल के पास होता है, जैसे कि प्रॉपर्टी, साहस, पराक्रम, आगे बढ़ने की चेष्टा, लॉजिकल थिंकिंग, आप कंपटीशन को कैसे हैंडल करते हैं, आप आगे बढ़ने के लिए कितना तत्पर रहते हैं, आपके अंदर ऊर्जा कितनी है, सकारात्मकता कितनी है, कई चीज़ों का कारकत्व तो मंगल के पास ही आता है। इसके साथ ही हर व्यक्ति के लिए दो भावों के स्वामी होते हैं और उनकी तीन दृष्टियां होती हैं। इसलिए जब भी उनके परिस्थिति में कुछ भी बदलाव आता है, जातक के जीवन में, व्यक्ति के जीवन में भी बदलाव बहुत सारे आते हैं। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे कि मंगल महाराज का ये राशि परिवर्तन आपके जीवन में क्या-क्या बदलाव लेकर आ सकता है। अ, वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी अवश्य बताऊंगा। टेक्निकली लग्न राशि से और चंद्र राशि से अलग-अलग राशिफल नहीं बन सकते, हमेशा से बता, बताने का मेरा प्रयास रहा है, क्योंकि राशिफल केवल ग्रहों की गोचरीय स्थिति पर आधारित एक सामान्य विश्लेषण होता है जो गाइडलाइंस के लिए दिया जाता है। लग्न राशि से देखेंगे, चंद्र राशि से ग्रहों की स्थिति सेम ही रहेगी, इसलिए अलग-अलग राशिफल नहीं बन सकते। ये आपके ऊपर है, आप कहाँ से ऑब्जर्व करना चाहते हैं, आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि धनु है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। मेरा लेकिन मानना है कि लग्न राशि से आप राशिफल ऑब्जर्व करेंगे, आपको अच्छे रिजल्ट अवश्य मिलेंगे। तो शुरुआत करते हैं इस राशिफल का। आपके लिए मंगल दसवें भाव में आकर बैठ रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि मंगल जब दसवें भाव में आते हैं तो वो दिग्बली हो जाते हैं। दिग्बल अर्थात डायरेक्शनल स्ट्रेंथ। हर ग्रह का कुछ न किसी न किसी भाव में दिग्बल होता है। जैसे मंगल और सूर्य दसवें घर में दिग्बली हो जाते हैं, बृहस्पति और बुध लग्न में दिग्बली हो जाते हैं। इसीलिए जब भी ये ग्रह इन भावों में बैठते हैं तो इनकी जो पावर है, इनकी जो ताकत है, जो ऊर्जा है, वो कई गुना बढ़ जाती है। तो मंगल दिग्बल अपना पूरा प्राप्त करके आपके दसवें स्थान में रहेंगे। इसके लिए इसका सबसे पहला जो आपके जीवन में रिजल्ट मिलेगा वो ये है कि आपका कॉन्फिडेंस एकदम चरम सीमा पर रहेगा। मंगल कॉन्फिडेंस के कारक हैं, बल के कारक हैं, पराक्रम, शौर्य, अपना नाम बनाना, ये सब कहीं ना कहीं मंगल के अंडर है। अपने शत्रुओं पर विजय पाना मंगल के अंडर है। और मंगल क्योंकि इतनी अच्छी अवस्था में केंद्र स्थान में बैठे हैं, दिग्बली होकर बैठे हैं, तो आपके लिए इन सारी चीज़ों में जो भी मैंने कही उसमें वृद्धि अवश्य होगी। कॉन्फिडेंस जैसा मैंने कहा एकदम चरम सीमा पर रहेगा और जब कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है व्यक्ति का तो वो व्यक्ति ऐसे कर्म कर जाता है जो शायद नॉर्मली नहीं कर पाए। तो इस साहस का, इस फेस का, ये जो डेढ़ महीने पचास दिन का एक आपके लिए आ, समय आ रहा है, इसका आपको लाभ उठाना है। मंगल क्योंकि कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी के कारक भी हैं और दिग्बल होकर बैठ गए हैं, दसवें स्थान में बैठ गए हैं जो चौथे भाव से सप्तम है, यानी कि सीधा इंपैक्ट है चौथे घर पे, तो प्रॉपर्टी खरीदने के लिए भी समय बहुत अच्छा बन जाता है। दसवें भाव के मंगल कार्य क्षेत्र में व्यक्ति को आगे बढ़ाते हैं। तो अगर आपके प्रमोशन के चांसेस अटक जाते थे, प्रमोशन की बात अटक जाती थी, तो ये वो समय है जब उस संदर्भ में भी आपको कुछ अच्छा मिल सकता है। कार्य क्षेत्र में वृद्धि अवश्य होगी। मंगल का दसवें भाव में आना व्यक्ति को यश दिलवाता है, ऐश्वर्य दिलवाता है। व्यक्ति अपना नाम कमा पाता है, इवन अपनी फैमिली का नाम बना पाता है। तो इसलिए मंगल का दसवें घर में आना बहुत श्रेष्ठ हर तरह से बताया गया है। जैसा मैंने कहा और मैं कई बार बता चुका हूँ कि मंगल लॉजिकल चीज़ों के कारक है। आपकी लॉजिकल क्षमता कितनी है, आप कितने लॉजिकल हैं, उस सब का जो दारोमदार है वो मंगल के ऊपर होता है। तो मंगल दसवें घर में रहेंगे, यानी कि अपने कार्य क्षेत्र में कोई प्रॉब्लम भी आपको आएगी उसको फेस कर लेंगे। आ, हर चीज़ में आपका जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा रहेगा और अपने कार्य क्षेत्र में अपना नाम बनाने के लिए, अपनी गुडविल बनाने के लिए, अपनी पहचान बनाने के लिए ये जो 45 से 50 दिन है सबसे श्रेष्ठ है। देखिए, जो भी ग्रह जिस भाव में जाता है सबसे ज़्यादा प्रभाव तो उस भाव के संबंध में ही देगा। फिर बाकी जहाँ पे दृष्टि है, जिस घर के स्वामी है, उसका तो आएगा ही कुछ ना कुछ प्रभाव, लेकिन जिस भाव में वो ग्रह जाता है सबसे ज़्यादा उसी भाव के रिजल्ट देता है। तो दसवें भाव में जा रहे हैं यानी कि कार्य क्षेत्र, तो अपनी जो ऊर्जा है, अपनी जो एनर्जी है, आने वाले 45 से 50 दिन अपने कार्य क्षेत्र में देंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट अवश्य प्राप्त होने वाले हैं। शास्त्र कहते हैं मंगल जब दसवें घर में होते हैं तो व्यक्ति को अपने जन्मभूमि से, अपने घर से दूर करते हैं। अब पहले के टाइम में तो ये बुरी चीज़ें मानी जाती थी, लेकिन आज के टाइम में तो व्यक्ति अपने घर से दूर ही रहता है। अगर इंडिया की ही बात कर लें, कोई व्यक्ति कहीं पे पैदा होता है लेकिन काम कर रहा होता है मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में, तो घर से दूर होना ही पड़ता है। और कहीं ना कहीं विदेश जाने के लिए भी मंगल का दसवें घर में आना अच्छा होता है, क्योंकि बारहवें घर के स्वामी भी हैं। तो अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं जिनको विदेश में जॉब ढूंढनी थी या जॉब करना चाहते थे, अपने घर से दूर जाके जॉब करना चाहते थे, आपके लिए समय बहुत अच्छा है। कार्य क्षेत्र में डिवोशन रखिएगा, कार्य क्षेत्र में एफर्ट्स दिखाइएगा। आपके लिए जो 45 से 50 दिन है, 18 अगस्त से 3 अक्टूबर, आपके कार्य क्षेत्र में बहुत अच्छे रहेंगे, बहुत कॉम्पिटिटिव रहेंगे, ऑफिस पॉलिटिक्स को बहुत अच्छी तरह से हैंडल कर लेंगे और आपके दुश्मन आपको परेशान नहीं कर पाएंगे। ये एक बहुत अच्छी चीज़ है।
मंगल आपके लिए दो भावों के स्वामी हैं, बारहवें स्थान के और पंचम भाव के। बारहवें स्थान के स्वामी दसवें घर में है, यानी कि अगर आप विदेश संबंधित काम करते हैं, एमएनसी आदि में काम करते हैं, लाभ होगा। जॉब चेंज करने के लिए अच्छा समय है और कहीं ना कहीं ट्रांसफ़र के लिए अच्छा समय है। अगर आप with in the company transfer चाहते थे या किसी और सिटी में जाना चाहते थे, आपकी कंपनी बड़ी है और आप चाहते थे कि आपको एक एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र किया जाए, तो अगर इस समय में आप प्रयास करेंगे, अपने बॉसेस से, अपनी मैनेजमेंट से बात करेंगे, तो इन चीज़ों को समझ जाएंगे और यहाँ पे आपको सफलता प्राप्त हो सकती है। और क्योंकि मंगल पंचम स्थान के भी स्वामी हैं, यानी कि कार्य क्षेत्र में बहुत क्रिएटिव रहेंगे, अपनी क्रिएटिविटी के दम पर अपना नाम बना पाएंगे, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। हाँ, एक प्रॉब्लम है कि मंगल क्योंकि पंचम भाव के स्वामी है जो दसवें से अष्टम है, थोड़ा इम्पल्सिव हो जाएंगे अपने कार्य क्षेत्र में। मंगल की ऊर्जा भी ज़्यादा होती है, तो बस यही कहूँगा मंगल का दसवें भाव में आना आपके लिए अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा अपनी ऊर्जा पर नियंत्रण रखिएगा। मंगल की तीन दृष्टियाँ होती हैं। मंगल की चौथी दृष्टि लग्न पर ही है। अब मंगल आपके पंचम भाव के स्वामी हैं, यानी कि आइडियाज़ बहुत आएंगे, क्रिएटिविटी यहाँ से भी दिख रही है, थॉट प्रोसेस पॉजिटिव हो जाएगा। वैसे भी जो धनु वाले जातक होते हैं, एंग्जाइटी होती है ज़्यादा, लेकिन पॉजिटिविटी इनके अंदर बहुत होती है, क्योंकि अग्नि तत्व होता है धनु का, आगे बढ़ना चाहते हैं, चैलेंजेस को एक्सेप्ट करना चाहते हैं। तो मंगल का लग्न पे प्रभाव आपके लिए इन सब चीज़ों में एक अच्छा रिजल्ट देगा, आपका कॉन्फिडेंस ऑब्वियसली बढ़ेगा और आगे अवश्य बढ़ पाएंगे। मंगल की चौथ सातवीं दृष्टि चौथे भाव पर है, ये भी कहीं ना कहीं कंफर्म कर रहा है कि प्रॉपर्टी आदि खरीदने के लिए, वाहन आदि खरीदने के लिए ये समय बहुत अच्छा है। मंगल की जो आठवीं दृष्टि पंचम भाव पर है, ये संतान प्राप्ति के लिए भी बहुत अच्छी है। क्यों? क्योंकि पंचम भाव संतान का होता है, मंगल पंचम भाव के स्वामी हैं और बृहस्पति संतान के कारक हैं। तो मंगल का पंचम भाव पर प्रभाव, बृहस्पति पर प्रभाव आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट उत्पन्न कर सकता है। हाँ, ये है कि वहाँ पे राहु भी बैठे हैं, तो अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो डॉक्टर से एडवाइस ले लीजिएगा, लेकिन कंसीविंग के लिए, संतान प्राप्ति के लिए ये जो समय है ये आपके लिए अच्छा है। तो अधिकतम आपको अच्छे रिजल्ट दे रहे हैं। अब कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की भी बात कर लेते हैं। सबसे पहला तो मंगल का दसवें घर में आना वैसे भी व्यक्ति को थोड़ा रूड बना देता है, थोड़ा क्रूर बना देता है, गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है। किसी भी राशि में आए, किसी भी लग्न के लिए आए, क्यों? क्योंकि लग्न पर दृष्टि रहती है। लेकिन यहाँ पर क्या हो गया है कि जब आपके दसवें भाव में मंगल आएंगे तो उनकी दृष्टि लग्न पर तो है, लेकिन लग्न में धनु है और धनु अग्नि तत्व है, मंगल अग्नि तत्व वाले ग्रह हैं, तो इसलिए गुस्सा चरम सीमा पर रहेगा। अपने गुस्से पर नियंत्रण रख लीजिएगा, अदरवाइज पर्सनल लाइफ हो, प्रोफेशनल लाइफ हो, प्रॉब्लम होगी। समय अच्छा है लेकिन गुस्से के कारण अच्छे अच्छे समय खराब हो जाते हैं, अच्छे अच्छे मौके हाथ से निकल जाते हैं। गुस्से पर नियंत्रण रखना है। मैरिड लाइफ में इन लॉज के कारण बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, छोटी मोटी नहीं। यहाँ पर अगर प्रॉब्लम हुई इन लॉज के कारण, एक बड़ा वो एक प्रभाव डाल सकती है नकारात्मक तौर से, तो उसको भी थोड़ा नियंत्रण में रखेंगे, आपके लिए अच्छा रहेगा। मंगल की सातवीं दृष्टि चौथे घर पर है तो घर में थोड़े लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, माता जी की तबीयत भी थोड़ी बिगड़ सकती है। और मंगल का पंचम पे प्रभाव भी कहीं ना कहीं एग्रेशन की तरफ आपको लेकर जाएगा। तो इन सब चीज़ों पर थोड़ा आपने काम कर लिया, थोड़ा नियंत्रण रख लिया, आपके लिए अच्छा रहेगा। सेहत की जहाँ तक बात है, सर में दर्द बहुत रहेगा, ओवर स्ट्रेस, स्ट्रेस बहुत लेंगे आप, एंग्जाइटी तो होती ही है, इस टाइम पे स्ट्रेस भी बहुत होगा। सर से संबंधित कोई प्रॉब्लम, जैसा मैंने कहा सर से संबंधित चोट भी लग सकती है, तो अगर यात्रा आदि करते हैं ध्यान दीजिएगा। और वैसे भी इंजरी के चांसेस यहाँ पे आपको सर से संबंधित वो भी बढ़ जाते हैं, थोड़ा एक्स्ट्रा केयर कीजिएगा। अगर आपको हृदय संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, और पेट की प्रॉब्लम भी आपको बहुत ज़्यादा तंग करने वाली है। लिवर की कोई प्रॉब्लम है तो उसकी दिक्कत भी यहाँ पर बढ़ सकती है। तो इन सब चीज़ों पे आपने थोड़ा सा ध्यान दिया तो आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय की बात कर लेते हैं। उपाय के स्वरूप में आपको खीर बनानी है और उस खीर में आपको केसर डालना है, थोड़ा सा शहद डालना है और इसके साथ ही आपको कुछ इलायची के दाने अवश्य डालने हैं। इस खीर का आपको बजरंग बली को भोग लगाना है और साथ ही में चार घी के दिए भी आपको बजरंग बली को अर्पण करने हैं। हर दिए में एक एक लौंग का दाना होना चाहिए और इसके बाद आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। ये उपाय आप सच्चे मन से कीजिए, अवश्य आपको अच्छा प्रभाव मिलेगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।